शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है।
शांत मन हो तन हो शीतल, शांत मन हो तन हो शीतल,
ऐसी दुनिया बनानी है। शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। शांति की शक्ति से।
आज 22 October 2021 बाप दादा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे माया से डरो मत, भल कितना भी भुलाने की कोशिश करे लेकिन थको नहीं। क्या करो फिर? अमृत वेले उठ, याद में रहने का पूरा पूरा पुरुषार्थ करो। क्या समझ आई? बाबा ने कहा माया चाहे कितना भी आपको बाबा को बुलाने की कोशिश करे, पर बाबा कहते तुम डरो मत माया से, थको मत, रुक ना जाना। क्या करो? फिर भी अमृत वेले उठ जाओ और याद में रहने का पूरा पूरा पुरुषार्थ करो। अगर माया की बात मान ली, बाद में वो बहुत तड़फाएगी, पश्चाताप करवाएगी। इसलिए कोई बात नहीं, गलती हो रही है, प्रॉब्लम आ रही है, कोई बात नहीं, फिर भी लगे रहो, लगे रहो, योग बढ़ाओ। नहीं योग लगता, योग लगने नहीं देगी वो, कोई बात नहीं। बाबा कहते एक मिनट तो लगेगा, बैठे रहो, एक मिनट लगेगा, कोई बात नहीं। अगले दिन दो, दो मिनट लग जाएगा, फिर तीन मिनट लग जाएगा, चार मिनट लग जाएगा, बढ़ाते जाओ, छोड़ना नहीं, पुरुषार्थ नहीं छोड़ना। क्योंकि माया कोई बाहर की चीज़ तो है नहीं। माया क्या है? अपनी ही कमी कमजोरी का नाम माया है ना। इसलिए अपनी कमी कमजोरी पर डिपेंड ना रहो, छोड़ ना दो उस पर। पुरुषार्थ से प्रारब्ध है। पुरुषार्थ करोगे, याद करो, याद करने का पुरुषार्थ करते रहोगे तो अल्टीमेटली जीत जाओगे, अदरवाइज हार जाओगे। प्रश्न है, पुरुषार्थ में आगे नंबर कौन से बच्चे लेते हैं?
कौन बढ़ेंगे पुरुषार्थ से आगे? उत्तर है जो बाप पर पूरा पूरा बलि चढ़ते हैं, या ये कहो बाबा पर पूरा पूरा कुर्बान जाते हैं, सबसे आगे वही जाते हैं। यानी बाप पर कुर्बान जाते, बाप पर बच्चे कुर्बान जाते और फिर बच्चों पर बाप कुर्बान जाते। कैसे जाते कुर्बान हम बाबा पर? बाबा हम पर कैसे जाते हैं? तुम अपना कखपन, पुराना तन मन धन बाप को देते और बाप तुम्हें विश्व की बादशाही देता। इसलिए उसे कहा जाता है गरीब निवाज। और गरीब भारत को ही दान देने बाप आए हैं। जो गरीब हैं, यानी जिनके चरित्र खराब हो चुके हैं, चरित्र से गरीब हो चुके हैं, बाबा कहते कोई बात नहीं, मुझे अपना गरीबपन दे दो, चरित्र दे दो, खराब वाला चरित्र दे दो मुझे, कखपन जो खोखला बने हुए हो तुम वो दे दो, पुराने विकारी तन मन धन तीनों दे दो मुझे। फिर देखो मेरे पर कुर्बान तो जाओ, ये दे दो तो मुझे, मैं देखो तुम पर कुर्बान जाऊंगा, मैं तुम्हें विश्व की बादशाही दूंगा। इसके अगेंस्ट गीत है नयनहीन को राह दिखाओ। ये दो नेत्र होते हुए भी कौन से नेत्र की बात कर रहे हैं, कौन से ज्ञान की बात कर रहे हैं? om shanti. आज बाबा को बच्चे पर बहुत बहुत प्यार आया है। कैसे इजहार करेगा बाबा? रोज कहते हैं मीठे मीठे बच्चे। आज बाबा ने कहा मीठे मीठे अति मीठे, ऐसे कहेंगे ना। बेहद का बाप और बेहद का प्यार। कहते हैं मीठे सिक्की लदे बच्चों ने गीत सुना। सुना कौन सा गीत था? नैनहीन को राह दिखाओ, पग पग ठोकर खाऊं मैं। राह एक बाप ही दिखाते हैं और भक्ति मार्ग में राह बतलाने वाला कोई है ही नहीं। वहां ही ठोकरे खाते रहते हैं। अभी भल राह मिली है, ज्ञान मार्ग में राह मिली है, फिर भी माया यानी अपनी जितनी कमजो-, कमी कमजोरियां हैं बाप के साथ बुद्धि योग लगने ही नहीं देती। समझते भी हैं एक बाप को याद करने से हमारे सब दुख दूर हो जाएंगे, फिक्रात की कोई बात ही नहीं रहेगी। पता सब कुछ है फिर भी भूल जाते हैं। और बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ, मुझ पतित पावन बाप को याद करो। पावन बनते जाओ, ऐसे याद करो। बाप ज्ञान का सागर है ना, वही गीता ज्ञानदाता है। स्वर्ग की बादशाही या ये कहो सदगति देते हैं। कृष्ण को ज्ञान का सागर नहीं कह सकते, क्योंकि सागर कितने सागर कितने होते हैं? सागर एक ही होता है। इस धरती के चारों तरफ सागर ही सागर है और सारा सागर एक ही है। ये तो उनको बांटा गया है। तुम विश्व के मालिक बनते हो तो सारा सागर, सारी धरनी के मालिक तुम बनते हो। आकाश सब आपका होता है। ऐसे कोई कह ना सके ये हमारा टुकड़ा है, हमारी हद के अंदर ना आओ। यहाँ तो सागर में भी टुकड़े टुकड़े कर दिए, कितने सागर बना दिए। तुम समझते हो सारा विश्व ही भारत था और जिसके तुम मालिक थे। गीत भी है, बाबा आपसे हम विश्व की बादशाही लेते हैं, ऐसी बादशाही जो कोई छीन ना सके। और यहाँ देखो पानी के ऊपर भी लड़ाई है, एक दूसरे को पानी देने के लिए लाखों रुपया देना पड़ता है। और तुम बच्चों को सारे विश्व की राजाई कल पहले मिसल मिल रही है। एक तरफ वो, एक तरफ हम। तो बाप ने ज्ञान का तीसरा नेत्र दिया, तो ज्ञान दाता है ही परम पिता परमात्मा, और इसी समय आकर ज्ञान देते हैं। सतयुग में लक्ष्मी नारायण के पास ये ज्ञान नहीं होगा। हाँ, ऐसे कहेंगे पिछले जन्म में ज्ञान लेकर ये बने हैं। ये कौन थे? तुम ही तो थे। तुम कहते हो बाबा आप वही हो, आपने हमको विश्व का मालिक बनाया था। और बाप कहते हैं मेरी मत, मेरी जो डायरेक्शंस हैं कोई लंबी चौड़ी नहीं है। दुनियावी पढ़ाई तो कितनी लंबी चौड़ी होती है, ये तो बहुत सहज है। क्या है पढ़ाई? क्या पढ़ाई हमारी? रचता और रचना के आदि मध्य अंत को तुम जानकर औरों को बताते रहते हो। मैंने कैसे चौरासी का चक्र लगाया, अभी वापस जाना है बाप के पास, ये भी बाबा ने बतलाया। माया के तूफान बहुत आएंगे, बातें तो दुनिया भर की बहुत आएंगी, इनसे डरो मत। क्या करो फिर? सुबह को उठकर बैठेंगे, बुद्धि और और ख्यालातों में चली जाएगी, दो मिनट भी याद नहीं लग रहेगी, योग लगेगा नहीं बिल्कुल दो मिनट भी। बाप कहते हैं थकना नहीं, छोड़ मत देना योग लगाना। अच्छा एक मिनट याद रही, फिर कल बैठना, परसों बैठना, बैठते रहो। बस अंदर में ये पक्का जरूर करो कि हमें योग लगाना ही है, हमें याद करना है। अगर कोई ये योग तो करना करना है, ठीक है, ठीक तो हो जाएगा, परंतु कंडीशन क्या है, अगर कोई विकार में जाता होगा तो तो बहुत तूफान आएंगे, ठीक है ना। अगर विकार में नहीं जा रहे हो फिर तो बाबा ठीक हो जाएगा, अगर विकार में भी जा रहे हो फिर तो बहुत तूफान आएंगे, क्योंकि मुख्य है ही पवित्रता। आज ये दुनिया है पतित वैशालय, कल हो, कल होगा पावन शिवालय। जानते हो ये तो पुराना शरीर है, बाप को याद करते रहेंगे तो कोई भी समय शरीर याद करने से फायदा क्या होगा? कोई भी समय शरीर छूट जाए तो स्वर्ग में चलने के लायक बन जाएंगे। अमृत वेला कर रहे हो, शरीर छूट जाए फिर तो समझ लो स्वर्ग में चलने के लायक बनेंगे। बाप से कुछ न कुछ ज्ञान तो सुना ही है ना। ऐसे भी हैं जो यहाँ से भागंती हो गए। कौन भागंती हो गए आज? जो यहाँ से भागंती हो गए हैं फिर भी आकर अपना वर्षा ले ही रहे हैं। तो ये भी समझाया है अंत मति सो गति होगी। समझो कोई शरीर छोड़ते हैं, संस्कार ज्ञान के ले जाते हैं, तो छोटेपन में ही इस तरफ उनको खींच होगी। देखा ना कई छोटे बच्चे कितना अच्छा ज्ञान सुनाते हैं कि वो ज्ञानी आत्मा ने शरीर छोड़ा है। बल ऑर्गन्स छोटे हैं, बोल नहीं सकते, पर तो खींच लेंगे।
छोटेपन से ही संस्कार उनके अच्छे होंगे, सुखदाई बनेंगे। आत्मा को ही बाप सिखलाते हैं ना, जैसे बाप मिलिट्री वालों का मिसाल समझाते हैं, क्योंकि मिलिट्री वाले युद्ध में शरीर छोड़ते हैं, वही संस्कार ले जाते हैं तो लड़ाई में फिर भर्ती हो जाते हैं। ऐसे ही जैसे शास्त्र पढ़ने वाले है ना, पाठी जो होते हैं वो संस्कार ले जाते हैं तो छोटेपन में ही शास्त्र उनको कंठ हो जाते हैं, फिर उनकी महिमा भी निकलती है। तो यहाँ से वो तो गया भक्ति मार्ग में, पर यहाँ ज्ञान मार्ग में यहाँ से जो जाते हैं तो छोटेपन में महिमा निकलती है। आत्मा ही ज्ञान धारण करती है ना, बाकी आत्मा तो ज्ञान धारण करती है अभी, बाकी जो रहा हुआ हिसाब किताब है वो तो चुकतू करना पड़ता है। स्वर्ग में तो आएंगे ना, बाप के पास आकर मालिकम सलाम करेंगे, मालिक मालिकम सलाम करेंगे। अब प्रजा तो ढेर बनेगी, बाप से तो वर्षा लेंगे। पिछाड़ी में कहा है ना, लास्ट में क्या कहेंगे सारे, ओह प्रभु तेरी लीला न्यारी। ये लोग कहेंगे लास्ट में आकर, हे भगवान तुमने लीला ब्रह्मा कुमारी के द्वारा रचाई है, ये खेल यहाँ से रचवाया है, यहाँ तुमने आना था। लास्ट में लोग कहेंगे। और अभी तुम समझते हो ओहो बाबा आपकी लीला जो खेल रचाया आपने ड्रामा प्लान अनुसार ऐसी है। बाबा आपका एक्ट सभी मनुष्य मात्र से न्यारा है। जो बाप की अच्छी सर्विस करते हैं उनको फिर इनाम भी बड़ा अच्छा मिलता है। क्या इनाम मिलेगा? वो विजय माला में पिरोए जाते हैं। तो ये है रूहानी ज्ञान। जो बाप, बाप कौन है? रूह है, सुप्रीम रूह है, जो रूहों को देते हैं, आत्माओं को देते हैं। बाकी मनुष्य तो सब शरीरों को ही याद करेंगे, है ना। क्या कहेंगे? शिवानंद जी, गंगेश्वरानंद आदि आदि ये ज्ञान देते हैं। यहाँ तो कहेंगे निराकार शिव बाबा ज्ञान देते हैं, क्योंकि मैं हूँ ऊंचते ऊंच, मुझ आत्मा का नाम है शिव। तभी तो कहते हैं ना शिव परमात्माय नमः। फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर को क्या कहेंगे? देवताय नमः। तो ये भी रचना है। उनसे कोई वर्षा मिलने से तो ना ब्रह्मा से ना विष्णु से शंकर से वर्षा नहीं मिल सकता, क्योंकि तुम आपस में भाई भाई हो। अब भाई को याद करने से वर्षा नहीं मिलेगा। ये ब्रह्मा दादा, दादा कहते हैं सिंध में भाई को, ये भी तुम्हारा भाई है। ब्रह्मा बाबा कौन है? बाप भी है, भाई भी है ना, स्टूडेंट भी है ना, पढ़ रहे हैं। इससे वर्षा नहीं मिलेगा, ब्रह्मा से कुछ नहीं मिलेगा। ये खुद ही वर्षा पा रहे हैं शिव बाबा से। तो पहले ये सुनते हैं और बाप को कहता हूँ बाबा, ब्रह्मा बाबा शिव बाबा से बातें कर रहे हैं। ब्रह्मा बाबा क्या कहते हैं ब्रह्मा बाबा शिव बाबा को? बाबा हम तो आपका पहला पहला बच्चा हूँ। <laughs> कैसे बातें करते हैं ब्रह्मा बाबा शिव बाबा से, मैं तो आपका पहला पहला बच्चा हूँ, आपसे हम कल्प कल्प वर्षा लेते ही हैं, कल्प कल्प आपका रथ बनता हूँ। शिव का रथ कौन है? ब्रह्मा। ब्रह्मा द्वारा विष्णुपुरी की स्थापना, यानी तुम ब्राह्मण और तुम ब्राह्मण भी मददगार हो, फिर तुम मालिक बनेंगे। अभी तुम जानते हो हम पाँच हजार वर्ष पहले मुआफिक बाप द्वारा राज्य भाग्य लेते हैं। जिन्होंने कल पहले राज्य भाग्य लिया है वही आएंगे। यहाँ कौन आएंगे? जिन्होंने पिछले साइकिल में राज्य भाग्य लिया वही आएंगे। हर एक के पुरुषार्थ से पता लग जाता है। क्या पता लगता है? कौन महाराजा महारानी बनेंगे, कौन प्रजा बनेंगे और कौन दास दासियां बनेंगे। और पिछाड़ी में तुमको सब साक्षात्कार होगा। सारा मदार है पुरुषार्थ पर। फिर कुर्बान भी होना होता है। बाप कहते हैं मैं हूं गरीब निवाज, मैं गरीबों का हूं, तुम गरीब ही मुझ पर कुर्बान होते हो। और दान हमेशा गरीबों को ही दिया जाता है। समझो कोई कॉलेज बनवाते हैं, दुनिया में कोई कॉलेज बनवाते हैं, वो कोई गरीबों को दान नहीं होता, वो कोई ईश्वर अर्थ होता नहीं है, परंतु दान तो करते हैं ना जी। कॉलेज कॉलेज दान कर दिया हमने कॉलेज के लिए, तो <clears throat> college खोलते हैं तो उनका फल मिलता ही है। क्या मिलता फल? दूसरे जन्म में अच्छा पढ़ेंगे, ये आशीर्वाद मिलती है। अब भारत में ही सबसे जास्ती दान पुण्य होता है। इस समय तो बहुत दान होता है, बहुत दान इस समय तो बहुत है। और तुम बाप को दान करते हो, बाप तुमको दान करते हैं। तुमसे हम बाबा को दान करते हैं, बाबा हमें दान करते हैं। क्या दान करते हैं बाबा को? पैसे, पैसे का दान करते हैं। लोग पूछते हैं ना आपकी दान पेटी कहाँ पर है, पूछते ना कई बार आपकी दान पेटी कहाँ है, क्या बोलो उसको, क्या बोलोगे?
क्या बोलोगे, दान पेटी अंदर है? ये दान पेटी नहीं है, ये क्या है? ये आपकी एफडी तैयार हो रही है, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो आप। यहाँ पर इस भंडारी में डालते हैं ना, इन्वेस्टमेंट है आपकी, इसका इतना डाल रहे हो, इसका मल्टी कितना मल्टी होकर के मिलना है आपको। दान पेटी तो भक्ति मार्ग में होती है, तभी हम नए को कहते हैं इसमें कुछ डालना। जो स्टूडेंट बन जाते हैं, जो बाबा को पहचान लेते हैं, जिनको पता है कि मैं इसमें डाल के अपना सफल कर रहा हूँ, सिर्फ उन्हीं को परमिशन होती है यहाँ डालने की, <clears throat> है ना। तो क्या बाबा को देते हैं हम? तुमसे बाबा क्या लेते हैं हमारे से? कखपन, जो काम क्रोध लोभ मोह अहंकार हमारे में गंध है ना, वो लेते हैं। और तुमको देते क्या है? विश्व की बादशाही। इसी समय तुम तन मन धन सब बाप को दान में देते हो। वो लोग तो मरते हैं तो विल करके जाते हैं कि फलाने आश्रम को दे देना, या ये आर्य समाजी ले ले में, आर्य समाज को ले ले में। वास्तव में दान गरीबों को देना होता है, जो भूखे होते हैं दान उसको दिया जाता है। अभी भारत गरीब है ना, स्वर्ग में भारत कितना साहूकार होता है। तुम जानते हो वहाँ जितना, वहाँ जितना अनाज धन आदि तुम्हारे पास होता है, सतयुग में जितना हमारा अनाज होगा, हमारा धन संपत्ति होगी, उतना और कोई के पास दुनिया में नहीं हो सकता। वहाँ तो कुछ भी पैसा नहीं लगेगा। मुट्ठी चावल दान करते हैं तो रिटर्न में, यहाँ हम एक मुट्ठी चावल दान करते हैं, जितना हमारे पास थोड़ा थोड़ा देते हैं, तो रिटर्न में 21 जन्म के लिए महल मिल जाते हैं, जागीर भी मिलेगी। अभी तत्व भी तमो प्रधान होने के कारण दुख देते हैं, वहां तत्व सतो प्रधान होते हैं। तो तुम जानते हो सतयुग में कौन कौन आएंगे, फिर द्वापर में फलाने फलाने आएंगे, कलयुग के अंत में छोटी छोटी टालियां यानी मठ पंथ आदि निकलते रहते हैं। अभी तुम्हारी बुद्धि में झाड़ यानी ड्रामा आदि की नॉलेज है, तो बाप के पाठ को भी तुम जानते हो। फिर महाभारत लड़ाई में क्या दिखाते हैं कि युद्ध हुई, पांच पांडव बचे। अच्छा, फिर क्या हुआ?
उन्होंने दिखा दिया, वो भी गल मर गए। हुआ क्या फिर? जरूर जो राजयोग सीखे वही जाकर राज्य करेंगे ना। पहले तुम भी जानते कुछ थोड़ा ही थे। बाबा भी गीता आदि पढ़ते थे, ब्रह्मा बाबा भी गीता आदि पढ़ते थे और नारायण की भक्ति करते थे। गीता के साथ भी बहुत प्यार था। ट्रेन में जाते थे तो भी गीता ही पढ़ते थे। अब देखते हैं क्या देखा जब ज्ञान मिला बाबा को, ब्रह्मा बाबा को, अब देखते हैं कुछ भी समझा ही नहीं, डिब्बी में ठिकरी। यानी कि इतनी देर गीता पढ़ी, रामायण पढ़ी, इतना कुछ पढ़ा, क्या मिला डिब्बी में, बुद्धि में क्या बैठा? ठिकरी, पत्थर, ठिकरी बैठी बैठी, पत्थरी, पत्थर, पत्थरों के जैसा ज्ञान मिला है ना, कुछ भी ज्ञान नहीं मिला, खोखले थे बिल्कुल। कहते इतनी देर गीता पढ़ी, क्या मिला? गीता में कहते गीता ज्ञान, गीता में ज्ञान कहाँ है? वो तो कहानियां बनाई हुई हैं। भक्ति मार्ग में जो कुछ करते आए परंतु उद्धार तो हुआ ही नहीं। दुनिया में तो देखो कितना झगड़ा है, यहाँ भी तो सब पवित्र बन ना सके, इसीलिए झगड़ा हो पड़ता है। बाप शरण लेते भी हैं, फिर कहते हैं बीमारी उतरेगी जरूर। बाबा की शरण में आए थे ना, फिर भी बाबा कहते हैं ये नहीं सोचना मेरे बन करके तुम्हारी प्रॉब्लम कोई नहीं आएगी, बीमारी आएगी, प्रॉब्लमें आएंगी, बीमारी जो है उतरेगी। क्या आएगी बीमारी, क्या आएगी? बच्चे आदि भी याद पड़ेंगे, पर इसमें होना पड़ेगा नष्टो मोहा। जब ज्ञान में चल पड़े, मेरा तो एक शिव बाबा, ये मेरा बच्चा है, मेरा भाई है, बहन नहीं, जो बाबा के आदेश आए मुझे वैसे ही करना है। क्या समझे? नष्ट मोह कैसे होगा? लौकिक बच्चे वगैरह मोह नष्ट कैसे होगा? क्या करना पड़ेगा? क्या समझना पड़ेगा? समझना है हम मर गए, यानी हम बाप के बन गए। बना बना बनना माना इस दुनिया से मरे, फिर शरीर का भान नहीं रहता। बाप कहते हैं देह सहित जो भी देह के संबंध है उनको भूल जाना है। यानी इस शरीर में जो कुछ देखते हो वो जैसे कुछ भी है ही नहीं। देहभान खत्म करना में शरीर का लेन लेन देन कोई नहीं, रिश्ता कोई है ही नहीं हमारा, क्योंकि ये पुराना शरीर है ना, ये भी छोड़ना है। क्यों छोड़ना है? फिर हमको जाना है घर।
हमको जाना है घर। जब घर कहते हैं उसको परमधाम को, तो खुशी होनी चाहिए। घर जाकर फिर आकर नया सुंदर शरीर लेंगे। अभी श्याम है, फिर बनेंगे सुंदर। भारत अभी श्याम है, फिर बनेगा सुंदर। यानी अभी भारत है कांटों का जंगल, सब एक दूसरे को काटते रहते हैं, विकारी विकारी रिलेशन सबके हैं। कोई बात पर कोई बात सीधी सी बात होती है, बिगड़ पड़ते हैं, तो गाली देते हैं, लड़ी पड़ते हैं। तुम बच्चों को घर में भी बहुत मीठा बनना है। तुम लोग बच्चों को रहना अपने घर में है, वहाँ भी मीठा बनना है, बहुत मीठा बनना है। नहीं तो मनुष्य कहेंगे ना, इसने तो पांच विकार दान दिए हैं, फिर इनको क्रोध क्यों करते। अक्सर लोग कहते हैं ना, ओम शांति का नाम अमर रखा है, आपको गुस्सा भी आता है, आप गुस्सा भी करते हो। अक्सर लोग ये बात पूछते हैं, पांच विकार दान दे दिए फिर क्रोध क्यों करते। फिर लोग क्या कहते हैं, शायद ना क्रोध दान नहीं दिया है। और बाप कहते हैं बच्चे झोली में पांच विकार दान में दे दो तो तुम्हारा ग्रहण छूट जाएगा। जो ग्रह दशा खराब है ना, पांच विकार छोड़ो सही, सारे ग्रह ठीक हो जाएंगे। अब चंद्रमा को ग्रहण लगता ही है ना, तुम भी अब संपूर्ण बनते हो, तो बाप कहते हैं ये विकार दान में दे दो। पैसा दान नहीं देना किसी को, ये विकार हमारे पास है, ये बाबा कहते हैं मुझे दान में दे दो, और तुमको स्वर्ग की बादशाही मिलती है। रिटर्न में देखो क्या मिलता है आपको, नहीं कितनी बड़ी बात है। आत्मा को बाप से वर्षा मिलता है। आत्मा ही कहती है इस पुरानी दुनिया में बाकी थोड़ा टाइम है, है ना, काम उतार देना है। ख्यालात कोई भी उतार देने चाहिए, कोई भी विचार आ रहा है खत्म कर दो उसको। बाबा जानते हैं अनेक प्रकार के ख्यालात आएंगे, कोई थॉट कोई ना आए, आएंगे। धंधे के ख्यालात आएंगे, क्या बिजनेस करें, क्या बिजनेस करें। भक्ति मार्ग में भक्ति करते समय ग्राहक धंधा धोरी याद पड़ता है तो फिर अपने को चुटकी से काटते हैं। ब्रह्मा बाबा को याद आता था ना कुछ, अपने को चुटकी से काटते थे। फिर हम नारायण की याद में बैठा हूँ, फिर ये बातें याद क्यों आई? तो यहाँ भी ऐसे ही होता है, बैठेंगे योग में, पता नहीं कौन कौन दुनिया की बातें याद आएंगी। जब इस रूहानी सर्विस में अच्छी रीति लग जाते हैं तो फिर समझाया जाता है, अच्छा छोड़ो धंधे दोरी को, जब तक पूरी ज्ञान योग धारणा सेवा में नहीं लगे ना, तब तक बिजनेस करते रहो, बाबा कहते हैं। जब पूरा लग जाओगे तब छोड़, धंधे छोड़ दो और बाबा की सर्विस में लग जाओ। कहते हैं छोड़ो तो छूटे, देह अभिमान छोड़ते जाओ, सिर्फ बाप को याद करो तो बंदर से मंदिर लायक बन जाएंगे। भ्रमरी का, कछुओं का भी सब मिसाल बाप देते हैं। फिर भक्ति, फिर जो फिर भक्ति मार्ग में वो लोग दृष्टांत देते हैं। अभी तुम जानते हो कीड़े कौन है। भ्रमरी कीड़े को बूम बूम करके लगाते ना, तो भ्रमरी कौन है, कीड़े कौन है? तो तुम हो ब्राह्मणिया। ब्राह्मणी से बना भ्रमरी, तुम हो ब्राह्मणिया, तुम भू भू करती हो। कौन सी भू भू? ज्ञान की भू भू करती हो। ये दृष्टांत अभी का है। सन्यासी तो जो दृष्टांत देते हैं वो तो बता ना सके, बाकी त्योहार आदि सब इस समय के हैं, क्योंकि सतयुग त्रेता में कोई त्योहार होता ही नहीं। तो ये सब है भक्ति मार्ग के। अभी देखो कृष्ण जयंती थी, कृष्ण मिट्टी का बनाया, उनकी पूजा की, फिर जाकर लेक में डुबो दिया। अभी तुम समझते हो कि ये क्या करते हैं। ये है ब्लाइंड फेथ, अंधश्रद्धा। तुम किसी को समझाएंगे वो समझेंगे नहीं। अब कोई को बीमारी आदि हुई तो, कोई प्रॉब्लम आ गई तो कहेंगे देखो तुमने कृष्ण की पूजा छोड़ दी ना, जो तुम्हारा ईष्ट था जिसकी तुम पूजा करते थे तुमने उसकी पूजा छोड़ी ना, इसीलिए तुम्हारा हाल हुआ। भड़काने वाले लोग तो ऐसे बोलेंगे। ऐसे बहुत ही फिर क्या होता है, आश्चर्यवत सुनंती कथंती भागंती हो जाते हैं। इसलिए ब्राह्मणों की माला बन ही नहीं सकती। लोग अभी भी जब ज्ञान में चलते हैं ना, ओ तुमने जो सुखा था ना, पर सुख के आना वो अब सुखने चल जाएंगे, समझ लो गए फिर आप। कुछ नहीं सुखना, कुछ नहीं करना, जो भक्ति मार्ग के सब छोड़ दो, बाबा के बन के भी धक से छोड़ दो, तब ग्रोथ होगी जिंदगी में, तब पता लगेगा सब मिलेगा। अब तभी तो तुम्हारी माला बन नहीं सकती। ऊंच ते ऊंच ये ब्राह्मण कुल भूषण है, परंतु उनकी माला बन नहीं सकती। तुम्हारी बुद्धि में है ये शिव बाबा की माला है, फिर हम जाकर सतयुग में नंबरवार विष्णु की माला के दाने बनेंगे। तुम्हारा एक एक अक्षर ऐसा है जो कोई समझ ना सके।
बाप पढ़ाते रहते हैं, बच्चे वृद्धि को पाते रहते हैं। प्रदर्शनी में कितने आते हैं, कहते भी हैं हम आकर समझेंगे, फिर गए घर में और खलास, वहाँ की वहाँ रही। कहते हैं प्रभु से मिलने के लिए राह बहुत अच्छी बताते हैं, परंतु हम उस पर चलें, वर्षा लेवें, ये किसी की बुद्धि में नहीं आता। बहुत अच्छी सेवा कर रही है ब्रह्मा कुमारियाँ, इतना लोग कहते हैं बस, अरे तुम भी समझो ना, जिस्मानी सेवा करते रहते हो, अब ये रूहानी सेवा करो। जिस्मानी सेवा तो बहुत कर ली, सोशल वर्कर तो बहुत बन गए, अब ये रूहानी सेवा करो। अब सोसाइटी की सेवा तो सभी मनुष्य करती है ना, दुनिया में सोसाइटीज हैं, समाज सेवा है, वो तो दुनिया में बहुत करते हैं। अब फिर बाबा ने क्या बोला उनको, जो बड़े समाज सेवक हैं, हम तो बड़े समाज सेवक हैं। बाबा ने कहा मुफ्त में तो कोई सेवा ही नहीं करते, कुछ ना कुछ दिहाड़ी पता बननी है तब सेवा करते हैं, नहीं तो खाएंगे भी कहाँ से। अभी तुम बच्चे बहुत अच्छी सेवा करते हो, तुमको भारत के लिए बहुत तरस रहता है, है ना। सेवा कर रहे हैं, भारत पर तरस रहता है कि हमारा भारत क्या था, फिर रावण ने किस गति में लाया है। तो अब हम बाप की श्रीमत पर चल वर्षा जरूर लेंगे, क्योंकि अभी तुम जानते हो हम हैं संगम युगी, बाकी सब दुनिया है कलयुगी। हम, हम उस पार जा रहे हैं। तो जो बाप की याद में अच्छी रीति रहेंगे, वो ऐसे ही बैठे बैठे याद करते करते शरीर छोड़ देंगे, बस फिर आत्मा वापस आएगी नहीं। बैठे बैठे बाप की याद में गया। यहाँ हठयोग आदि की कोई बात नहीं। जैसे देखते हो ध्यान में बैठे बैठे चले जाते हैं, वैसे ही तुम बैठे बैठे ये शरीर छोड़ देंगे, ऐसे बैठे बैठे शरीर छोड़ देंगे। सूक्ष्म वतन जाकर फिर बाप के पास चले जाएंगे। यानी कि जो याद की यात्रा की बहुत मेहनत करेंगे वो ऐसे ही शरीर छोड़ देंगे। हमारे कहे थे ना यज्ञ के पुराने बंदे, दादी थी, उन्होंने टाइम दिया था कि मैं इतने बजे शरीर छोड़ दूंगी, पूरे इतने बजे शरीर छोड़ दिया। यह है योग युक्त अवस्था। मतलब क्या भाव क्या है, जो याद की यात्रा की बहुत मेहनत करेंगे वो ऐसे शरीर छोड़ देंगे।
और फिर उनको साक्षात्कार हो जाता है। जैसे शुरू शुरू में तुमको बहुत साक्षात्कार हुए, वैसे पिछाड़ी में भी तुम बहुत देखेंगे। लास्ट में बाबा हमको साक्षात्कार कराएगा सब कुछ। लोग यहाँ से विनाश हो रहा होगा, बाबा में साक्षात्कार में बिजी रखेगा। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, मंदिर लायक बनना है, मंदिर लायक बनना है। तो बाबा ने कहा मंदिर लायक बनने के लिए देह अभिमान छोड़ देना है। क्या छोड़ना है? देह का अभिमान। क्या कैसे छूटेगा? रूहानी सेवा में लग जाना है। दूसरा है, अब घर जाने का समय है, अब घर जाना है, इसीलिए जो भी हिसाब किताब है, धंधे धोरी के ख्यालात हैं, उन्हें उतार देना है। करना क्या है? याद की के यात्रा की मेहनत करनी है। सुदर्शन चक्र फिराते रहो बस। वरदान, योग युक्त स्थिति द्वारा सूक्ष्म व कड़े बंधनों को क्रॉस करने वाले बंधन मुक्त भव। कौन बैठे आज हम? बंधन मुक्त। कौन से बंधन है? सूक्ष्म है चाहे कड़े बंधन है, उनको क्रॉस करना है। कैसे करेंगे? योग युक्त स्थिति द्वारा। ठीक है, माया बहुत आ रही है, डरना नहीं, छोड़ना नहीं, बस योग बनाने लग जाओ, अपना आप ठीक हो जाएगी। बाबा ने कहा योग युक्त की निशानी है बंधन मुक्त। योग में अगर युक्त हो, लगे योग में, तो बंधन अपना आप खत्म हो जाएंगे आपके। योग युक्त बनने में सबसे बड़ा अंतिम बंधन है, योग युक्त बनने में सबसे बड़ा अंतिम बंधन क्या है? स्वयं को समझदार समझकर श्री मत को अपनी बुद्धि की कमाल समझना। क्या है? स्वयं को समझदार समझकर श्रीमत को अपने बुद्धि की कमाल समझना, अर्थात श्रीमत में अपनी बुद्धि मिक्स करना, जिसे कहा जाता है बुद्धि का अभिमान। ज्ञान बाबा का है, है ना? मुझे समझ आ गया, मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मुझे सब पता है।
यह है बुद्धि का अभिमान। दूसरा, जब कभी कोई कमजोरी का इशारा देता, आपको बताता है कि आप में ये कमी है अथवा बुराई करता है, यदि उस समय जरा भी व्यर्थ संकल्प चला तो भी बंधन है। क्या है? किसी ने आपकी निंदा कर दी है ना, कुछ बोल दिया आपको, तो आपको थॉट चलेगा उसके बारे में, ये भी बंधन है। जब इन बंधनों को क्रॉस कर हार जीत निंदा स्तुति में समान स्थिति बनाओ, तब कहेंगे संपूर्ण बंधन मुक्त। उसके लिए स्लोगन है, पहले सोचना फिर करना, यही ज्ञानी तो आत्मा का गुण है। क्या गुण है हमारा? ये समझदार आत्मा का, पहले सोचना फिर करना। जब मन और बुद्धि को साथ साथ रखोगे तो यह है ज्ञानी तो आत्मा की निशानी। अदरवाइज क्या होता है, विचार आते नहीं है, बुद्धि में एकदम आ जाता है संस्कारों के वश और गलत हो जाता है फिर। ओम शांति।